रास्त्रे पिछड़ा वर्ग मोर्चा के बैनर तले शुक्रवार को रास्त्रे किसान मोर्चा द्वारा संयुक्त रूप से रास्त्रे वापी चरण बद्ध आंदोलन के तहट अमबेट कर चौक पर धरना प्रदर्शन किया गया बताया गया कि रास्त्रे पिछडा मोर्चा OBC किसान एवं कर्मचारियों के हित के लिए लगतार संगर्ष कर रहा है इसी कड़ी में यह धरना प्रदर्शन तीसरे चरण का अंदोलन है पांचवे चरण में अगर सरकार इनके बात नहीं मानती है तो 10 दिसंबर को भारत बंद किया जाएगा यह धरने की अध्यक्षता लाल प्रसाद वर्मा ने किया बताया गया कि किंद्र सरकार द्वारा जाती आधारित गिनती एवं उबिसी की गिनती करने से इंकार करने के विरोध में यह अंदोलन किया जा रहा है वही राष्ट्रे क्रिशी कानूर एवं इलक्ट्रोनिक वोटिंग मस्चीन के विरोध समय तरन्य मांगों को लेकर इनका अभियान जारी है इस धर्ना में सुदेंद्र प्रसाद कुश्वाहा, प्रविन कुमार, प्रदीप पंडेत, अर्जुन प्रसाद कुश्वाहा, व्रजलाल प्रसाद वर्मादी लोग मौजोद थे कि आवादी के बारे में 1921 की जो जमगन्ना थी इसके आधार पर माना जा रहा है, लेकिन देश आजाद होने के बाद आज तक कोई भी जमगन्ना OPC समाज की नहीं की गई, जिसके आधार पर OPC को इसका खाम्याजा बजट में, नौकरी में, समसाधन में, इन सबों में उसक करें हग हिस्यदारी बरबाद हो रहे हैं, इसलिए OPC की जाती आधार जन गानना की जानी चाहिए, दूसरी बात जो है, वो भारत सरकार के द्वारा जो तिन काले कानून किशानों के विरोज में जो बनाये गए हैं, इस एक इसका किशानों की जमीन का हग जो उन पर है, वो बरबाद होने का उसका समाप्ट होने का भारी दर है इसलिए इन काले कारणों को की भी समाप्टी की जानी चाहिए इसके साथ है नीजी छेतर अगर किया जा रहा है वेक तो नीजी छेतर नहीं किया जाए जो हमारे हेक्टनिया है जो हमारे कलकार खाने है शरकारी महक में कि उसको नीजी छेतर में आउने पवने दाम में सरकार बेच रही है जिसका खाम्याजा हमारे आरक्षन पर पड़ रहा है इसलिए इसका बेचना बंद करें और नहीं तो फिर एगर नहीं बेचना बंद करती है तो नीजी छेतरों में भी जो करेक्टेरिया है आरक्षन का रिजर्वेशन का वो रिजर्वेशन नीजी छेतरों में भी लागू करें इन सब मांगों के लिए हम चरण बद रूप से हमारा रास्तिय ये नत्रित जो है वो रास्तिय नत्रित की ओर से रास्तित पिछड़ावर के बैनर के तले हम लोग धरना परतसन का काल चला रहे हैं यह आगे जो है जैसा कि यह ग्यात है कि अगर इस बार अभी तक सरकार कुछ नहीं बात मानेगी तो एगला जो 25 नौवंबर है उसमें हम लोग जेल भरोव अभियान भी करेंगे और 10 दिसंबर को भारत बंद काप को भी किया जाएगा इनहीं बातों के साथ में अपने बातों